हमारा मेन क्यारेक्टर बिजनेस की वज़े से जापान में जाता है और वहाँ पर एक बहुती ब्यूटीफुल लड़की उसे दीखी उसका उस लड़की के साथ अफेर हमेशा उसे बार-बार वही जाने के लिए मजबूर करता है क्या आगे आने वाले डेंजर से ओप बच प कहा सी हुई थी इसके वारे में अब वो हमें बताएगा हारवे मिलिटरी में सर्व कर रहा था जब वो घर पर आया तो उसने एक बहुती ब्यूटीफुल सी लड़की को देखा जिसका नाम था हेलन इन दोनों में प्यार हो गया था वो हमेशा से चाहती थी कि उसका खुद कहता है कि मुझे कोई भी प्रॉल्म ने आना चाहिए हारवे की फादर भी इस बात के लिए मान जाते है इस बार तो हरवे को फिर से सर्व करने के लिए जाना पड़ा पर जब तक वो वापस आ तब तक बालड़ोबाओ के बहुत सारे फैक्टरीज बन गए थे सिल्क इतना बालड़ोबाओ ने हरवे को से मिलने के लिए बुला है वो गयता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक जौब है तुम्हें आफरीका जाना होगा और वहाँ से सिल्क वाम लेकर आने होंगे इनके बास सिल्क वाम तो थे पर बिमारी की वज़़े से हो मर रहे थे हरवे ने बाद के मेरे चुट्टी के सिर्फ दो दिन बचे है मैं काम नहीं कर सकता बालड़ोबाओ गयता है कि तुम्हारे फादर को मैं समझाओंगा वो हरवे के फादर को समझा लेता है उसके बाद हम डारेक्ली हरवे और हेलेन की शादी देखते है हरवे अब हमेशा के लिए बा बीबी चाहिए यह दोनों इस बात से बहुत खुश थे बाल्डवाव उन्हें फिर से हर्वे को बुलाया तो कहता है जो एक्स तुमने लाए हुए थे वो डेड मिले जो बीमारी यहाँ पर थी वही बीमारी इजिप्ट तक भी पहुझ गई थी मैंने सुनाया कि जापनिस ल सिल्क एक बहुत ही अच्छी कॉलिटी का होगा रात में हर्वे हेलें से बात करता है उसने कहा कि मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जा सकता हेलें कहती कि मैं तुम्हारी प्रोग्रेस को रोकना नहीं चाहती अगर इसे सब का फायदा होगा तुम्हें जाना चाहिए उसकी पर पर हर्वे समझ गया कि एक फेक है वोने रियल कोल्ड की जगा फेक कोल्ड देता है इसके बाद अगली दिन वो उसे एक दूसरे आदमी के पास लेकर जाते है वो जब उसका वेट कर रहा था तो हर्वे ने एक बहुती ब्यूटीफुल सी चापने सलटकी को देखा उसे देख पर हो गहता है इन में से हमें कुछ भी नहीं हूँ वो अपने आपको कुछ भी नहीं समझता हर्वे इससे इंप्रेस्ट हो गया उसे कहता हमें पता है कि तुमने फेक गोल्ड हमें दिया था हर्वे ने कहा कि वो एक्स भी फेक थै जब तू मुझे एक्चोल एक दो गया औ और इसके बाद मैं जापान से बाहर निकलूंगा उसी के बाद मैं तुम्हें सारे पैसे दे दूंगा यह मेरा वादा है यह जब बात चल रही थी तो लड़की हारा के पास आकर सोग गई इनकी ट्रांजेक्शन सक्सेस्फुल होने के बाद हर्वे फिर से वापस आजाता है एकस बहुत ही अच्छे थे और बालडबाव इससे बहुत ही खुश हो गया था हेलन और हारवे भी बहुत खुश थे अगली दिन हारवे हेलन को एक जगा पर लेका जाता है कहता है यह तुम्हारी गार्डन है यह जो घर देख रही हो अब हम यही पर रहेंगे मेरी को बेटा हुआ था और अब वो बड़ा भी होने लग गया था यह गर हेलन के लिए बहुत ही बड़ा था तो हेलन गयती है मैं मेरे फ्रेंड को यहाँ पर काम पर लगा सकती हो यानि कि उसकी बेटे के साथ और भी जारा टाइम कर सके हारवी को भी आइड़ा अच्छा लग पर एडिसीजन तुम्हे लेना है हारवी जाने के लिए मान जाता है क्योंकि उसे फिर से उस जापनी लड़की को देखना था इस बास जब वो जापान गया तो लोग उसे पहचान दे थे तो ज्यादा तकलिव उससे नहीं होती है वो एक विलेज पहुचा जहाँ पर हारा को आने के लिए जारा टाइम था तो दो दीन दिनों में हारवी उस लड़की को ढूनने की बहुत कोशिश करता है एक छोटे से लड़के से उसने हल भी ली थी हारा के आने के बाद इनकी डील होती है रात में हारवी जब नहा रहा था तो लड़की पीछे से उसके पास वो अपने हाथों से उसे नहला देती है एक चिट्टी उसके हाथ में देकर वहाँ से ओर चलीगी रात में हरवे से मिलने के लिए एक आदमी आता है जो एक डच मर्चंड था वो जाप नहीं समझ सकता था तो हरवे को गाइड करेगा उसने कहा कि तुम हरा को इतने अच्छे पैसे दे रहे हो इसी वज़े से वो तुमारी खातिरदारी कर रहा है यह सब कुछ सिर्फ एक बिजनेस है डिनर के वक्त सब लोगों की मीटिंग चल रही थी जापान पर हमला होने वाला था तो इसी के बारे में वो बात कर रहे थै डच मर्चन ने हरवे से कहा जल्दी से तुमारी ट्रेड कम्प्लीट करकर यहां से चले जाओ वरना हालात बहुत खराब हो जाएंगे डिनर के वक्त भी वो लड़की और हरवे एक दूसरे को ही देख रहे थै हरवे आसे भाग सकता है तो हरवे ने उसे यही रोकने के लिए उसके पास एक लड़की भेजी हरवे जिस लड़की से प्यार करता है वही लड़की उस दूसरी लड़की को लेकर आई थी उन दोनों का हाथ एक दूसरे के हाथों में दे देती है और बाहरी रोकिए वो लड़की हर्वे के साथ intimate होने लगके ये सब realize करकर बाहर वो बहुत रोती है उस रात के बाद हर्वे ने सुबह उसे ढूणने की कुशिश की वो लेक में उसे नहाते हुए देखता है उस दिन के बाद वो हर्वे को कही भी नहीं दिखी डज मर्चंड ने हर्वे को डेंजर के बारे में बता हुआ था तो इस वज़े से हरा उसे मार देता है मर्चंड का टूटा हुआ चश्मा हर्वे को मिला इसके बाद वो जल्दी से यहां से चला जाता है जा आपान में जो भी हुआ इसके बाद हर्वे पूरी दरीए से तूट चुका था वो सब कुछ चीजे हेलन को बताना चाहता था पर कभी भी बोल नहीं पाता ये प्रेगनंट हो नहीं रहे थे तो हेलन इस वज़े से सैड रहने लग गई एक दिन हर्वे ने उस लड़की के बारे में हलन को बता है उसने कहा कि वो लड़की जापनीज नहीं थी तो एक्च्वल में चाइनीज थी एक दिन टी बना दे होए उससे कुछ एक्सिडन्ट हुआ और उसी वज़े सुसे पता चला कि वर्म से सिल्क भी बन सकता है हेलेन समझ गई थी कि हर्वे अब उसी लड़की से प्यार करता है उस लड़की ने हर्वे को जो नोट दिया था यो पढ़ना चाथा तो इससे लेकर वो बालडवाओ के पास आया उसने कहा कि तुम किसी ना किसी को तो जानती होंगे बालडवाओ कहता है कि एक मैडम है जो एक ब्रॉथल चलाती है उसका नाम है ब्लांच उसके पास जाकर ये तुम रीड कर सकते है उसे रीड करकर बता दिये और इसमें लिखा था कि जल्दी वापस आ जाओ वरना मैं तुम्हारे बिना मर जाओंगी वो लड़की भी हर्वे से बहुत प्यार करती थी ब्लांच उसे कहती कि तुम्हें उस लड़की के बारे में भूल जाना चाहिए तुम्हें पता है कि वो नहीं मरेगी हारवे इन सब बातों को सुनने वाला नहीं था वो फिर से बालडबाओ के पास गया और कहता है कि मैं फिर से जापान जाना चाहता हूँ बालडबाओ ने कहा कि अब हमारे बास एक आदमी है जिसे पता होता है कौन से एक अच्छे है और कौन से एक पुरे है हम पास की कंट्री से भी एक्स ला सकते हैं और हमारी बिजनेस को कोई भी प्रॉलम नहीं होगा हारवे ने कहा कि कुछ भी हो मैं फिर से जापान जाना ही चाहता हो अगर तुम्हें नहीं तो किसी और को मैं एक्सेल कर दूँगा प्लीज मेरी हेल्प करो इस बार जापान में वार बहुत जादा बढ़ शुकी थी वह आब आज जाना खुद खुशी के बरावर था हारवे के फादर माननी रहे थे पर फिर से एक बार बालडबाओं ने उन्हें समझा दिया हेलन की बाद भी हारवे मानता है ने तो हेलन बालडबाओं के पास आई उसे पूछती है क्या हारवे को हम रोक सकते है या कुछ ना कुछ तो वे हो गाई बाल्डबाव गहता है कि उसने ठान लिया है अब हम उसे नहीं रोक सकते हैं वो जब फिर से जापनीज विलेज में गया तो पूरी तरीगे से जल चुका था हारवे एक लड़के को जानदा था तो उसने उसे फिर से ठून लिया वो गहता है कि मुझे हारा की लोकिशन चाहि पर इसी दूराविन में उस लड़के ने हारवे को मैसिस भेजा था ये मैसेज भी था नेक सीन में हरवे हारा से मिलता हारे नेकहा कि कि उसकी girlfriend हर्वे से प्यार करती है इसी वज़े से उसने उस लटके को मार डाला यहाँ से जाने के लिए हर्वे को last warning देता है हर्वे को से एज नहीं मिले थे तो किसी और जगा से उसने एज लिये और जल्दी से फिर से अपनी country में आ गया पर तब तक summer start हो गया था एक्स hatch हो गए थे और सब worms मर चुकी थी हर्वे आज कल पूरी तरीके से depressed हो गया था एक्स ना मिलने की वज़े से उनकी mills भी burn होने लग गयी थी एक दिन बालडबाव आकर हर्वे से बात करता है कहता है कि तुम्हारे साथ जापान में जो भी हुआ इसके बारे में तुम्हे किसी ना किसी से तो बात करनी चाहिए हर्वे ने कहा कि यह जरूरी नहीं है मैंने एक्स नीला है और इस वज़े से अब हमारे पास पैसे भी नहीं है विंटर में हम स्टार करेंगे हमें कुछ ना कुछ तो करना चाहिए बालडबाव के पास कुछ भी आईड़ा नहीं था तो हर्वे कहता है इस गार्डन में हम प्लांटिंग करेंगे इससे हमारे पास फूड़ोगा और सब लोगों को काम मिलेगा इनका विंटर बहुत अच्छे से गुजर गया एक दिन हर्वे को जा पाने से एक चिट्थी आती है यह चिट्थी लेकर वो फिर से बलांच के पा है यह जो हमारे पास मुवमेंट है यही मुवमेंट इंपोर्टेंट था हम कितना भी एक दूसरे के पास रहे पर फिर भी इनफ नहीं होगा इसे हमारी लास मुलागा समझ कर हमेशा मुझे भूल जाओ इसके बाद थोड़ा टाइम गुजर जाता है फ्रांस और जापान की की बीच में एक टिटी हुई थे इस वज़े से इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते थे हारवे फिर से कभी भी उस लड़की से मिलने के लिए नहीं गया साल बित्ते गये पर हेलन प्रेगनन नहीं हुई उसे छोटे बच्चे बहुत पसंद थे अपने फ्रेंड के बेटे को अपना बेटा उमान थिया अपनी रियालिटी को उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया था हारवे को लगता है कि अब सब कुछ ठीक हो चुका है और उनकी खुशी जादा टाइम तक नहीं चली एक दिन हेलन अचानक से चक कर आकर नीचे गिर जाती है उन्होंने बहुत सारे दिखाए थी तो कहा था कि हम दोना यहीं पर ओल्ड होंगे अब यह पॉसिबल नहीं हो पाएगा इस बात से बहुत रोते हैं हेलन की फिर टेथ हो गई थी बाल्डे बाव हमेशा एक हाथ से गेम खेलता था एक स्पेसिविक शॉट था जो लेना चाहता था फाइनली ओ ले पैरिस में जाकर हर जगा पर उसने उसे ढूंडा फाइनली उसे मिल के उसे बुछता है क्या वो लेटर तुमने लिखा था ब्लांश कहती को लेटर मैंने नहीं तो हेलन ने लिखा था जब वो सब कुछ चीजे मुझे बता रही थी तो उसके आखों में आसू थे उसका हेलन को याद करता रहता था हेलन के फ्रेंड का लड़का हमेशा हर्वे से बात करता है उसे अकेला महसूस होने नहीं देता यह जो सारी स्टोरी थी यह हर्वे ने उससे ही बताई थी मरने से पहले हेलन ने हर्वे को एक लेटर लिखा था इसमें लिखा था हमने जो मुमें तो क्या पर शायद बहुत ही लेट हो चुका था इसी के साथ यह मूवी एंड हो जाती है यह मूवी हमें बता कर जाती है कि गलत डिसीजन की वज़े से रिक्रेट कैसे होते हैं अगर आपका एक्स्पिनेशन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर मैं बहुत सारी मूवी लेकर आते रहें तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मन पूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया है